Hello friends, government job genuine notification channel पर आपका स्वागत है। Friends, आज के इस video में मैं आपको how to become a train driver या loco pilot आप कैसे बन सकते हैं। अगर आप भारतीय रेल में train driver बनना चाहते हैं तो आप किस तरह से train driver बन सकते हैं, क्या क्वालिफिकेशन होगी, syllabus क्या रहेगा, एग्जाम पैटर्न क्या होगा, सैलरी क्या होगी, ये सारी जानकारी मैं आपको इस video में दूंगी। सो, अगर आप train driver बनना चाहते हैं या इससे रिलेटेड आप नॉलेज रखना चाहते हैं, video को एंड तक जरूर देखिएगा। Video स्टार्ट करने से पहले Friends, अगर आपने अब तक channel को सब्सक्राइब नहीं किया है, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। जैसा कि आप जानते हैं, मैं अपने channel पर government job vacancies Chhattisgarh state and central government job vacancies की जानकारी, साथ ही साथ कोर्सेज के बारे में भी जानकारी देती हूँ। अगर आप ऐसी कोई जानकारी चाहते हैं तो channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट government job notification आपको टाइम से मिल सके। साथ ही मैं बता दूं, इस टाइम मैं अभी कोर्सेज़ के बारे में जानकारी आपको जो वीडियोस हैं वो अपलोड कर रही हूँ। जैसा कि अभी हमारे देश में लॉकडाउन की स्थिति बनी हुई है, लॉकडाउन लगा हुआ है, जिस कंडीशन में है उस वजह से अभी वैकेंसीज़ पर video अपलोड नहीं कर रही हूँ। ज़्यादा वैकेंसीज़ भी नहीं आ रही हैं अभी इस टाइम, बट जैसे ही नॉर्मल कंडीशन होती है, सिचुएशन नॉर्मल होती है, लॉकडाउन हटता है, फिर जैसे ही वैकेंसीज आती है मैं वैकेंसीज़ पर video अपलोड करने लगूंगी। ओके, सो चलिए अब हम video स्टार्ट करते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, इस video में मैं आपको train driver आप कैसे बन सकते हैं इससे रिलेटेड आपको जानकारी दूंगी। सो, अगर आप भारतीय रेलवे में भर्ती होना चाहते हैं या train driver आप बनना चाहते हैं, वैसे कई पोस्ट हैं, कई वैकेंसीज निकलती हैं रेलवे की तरफ से अलग अलग पोस्ट के लिए। सो, यहाँ पर मैं सिर्फ आपको train driver के लिए बताने वाली हूँ, एक्सप्लेन कर रही हूँ। इसके अलावा भी कई वैकेंसीज होती हैं, कई पोस्ट होती हैं जिस पर आप आवेदन कर सकते हैं। सो train driver के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर दूँ, आप जो आवेदन करते हैं train driver बनने के लिए, वो असल में assistant loco pilot के लिए आप आवेदन करते हैं। assistant loco pilot के लिए ही आवेदन करने के बाद में कुछ टाइम के बाद आपको प्रमोट किया जाता है और प्रमोट करने के बाद आप सीनियर पायलट बनते हैं। सीनियर पायलट बनने के बाद कुछ टाइमिंग लिया जाता है, उसके बाद आप loco pilot बनते हैं। सो इस तरह से जो आप आवेदन करते हैं वो assistant loco pilot के लिए करते हैं। आपको प्रमोट करने के बाद कुछ टाइमिंग के लिए आपको ट्रेन किया जाता है, उसके बाद senior loco pilot and then loco pilot आप बनते हैं। loco pilot के बाद आप power controller, crew controller and loco fireman भी आप बन सकते हैं। सो इस तरह से जो आवेदन आप कर रहे हैं वो डायरेक्ट loco pilot के लिए नहीं होगा, आप तीन स्टेप में होगा। सबसे पहले assistant loco pilot, then senior loco pilot and then loco pilot. Okay, अब चलिए हम नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन आपकी क्या रहती है अगर आप train driver या loco pilot बनना चाहते हैं, इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या रहेगी। सो train driver बनने के लिए आपको कोई हायर क्वालिफिकेशन की ज़रूरत नहीं होती है।
आप अगर 10th पास हैं, कोई भी हायर क्वालिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है, आप 10th के बेस पर अगर आप 10th पास आउट हैं तब आप loco pilot, assistant loco pilot के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बट इसमें कंडीशंस रहती हैं, 10th पास आउट के बाद आपके पास यहाँ पर डिप्लोमा मांगा गया है, आईटीआई डिप्लोमा आपके पास 2 इयर्स का होना चाहिए या फिर पॉलिटेक्निक आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए। तो 10th के बेस पर आप अप्लाई कर सकते हैं। कैंडिडेट ओनली 10th पास हैं वो इसके लिए एलिजिबल रहेंगे, अप्लाई कर सकेंगे डिप्लोमा के साथ। एंड साथ ही साथ वो कैंडिडेट जिन्होंने 12th पास कर लिया है या जो ग्रेजुएट हैं वो भी यहाँ पर एलिजिबल रहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो ज़्यादातर अगर हम देखें तो जो loco pilot पोस्ट के लिए जो अप्लाई करते हैं उसमें ग्रेजुएट कैंडिडेट ज़्यादातर इसमें अप्लाई करते हैं, but 10th, 12th and graduation सभी कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही इसके अलावा अगर आपके पास mechanical, electrical, electronics, automobile engineering में आपने डिप्लोमा है या कोई हायर क्वालिफिकेशन भी आपके पास है तब भी आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे, अप्लाई कर सकेंगे। सो कुल मिलाकर मिनिमम क्वालिफिकेशन यहाँ पर 10th पास रखी गई है। एंड उसके बाद अगर आप 12th हैं, ग्रेजुएट हैं, आप हर क्वालिफिकेशन आपके पास है और आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तब भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सो ये तो थी क्वालिफिकेशन की बात। क्वालिफिकेशन आपके पास क्या होना चाहिए loco pilot बनने के लिए। अब हम नेक्स्ट देखते हैं एलिजिबिलिटी में एज लिमिट। एज लिमिट आपकी क्या होनी चाहिए? तो यहाँ पर एज लिमिट 18 से 28 साल रखी गई है, जो कि जनरल कैटेगरीज के कैंडिडेट के लिए रखी गई है। लेकिन जो रिजर्व कैटेगरीज के कैंडिडेट रहेंगे, ओबीसी कैंडिडेट या एससी एसटी कैंडिडेट रहेंगे या केंद्रीय कर्मचारी जो हैं और आप उसमें अप्लाई करना चाहते हैं इसके लिए, तो आपके लिए जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू एज रिलैक्सेशन आपको दिया जाता है वो भी यहाँ पर लागू होगा। सो ये जो एज लिमिट है वो 18 से 28 साल जनरल कैटेगरीज के लिए है। इसके अलावा अगर आप किसी अदर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो सेंट्रल गवर्नमेंट रूल्स के अकॉर्डिंग आपको एज रिलैक्सेशन इसमें दे दिया जाता है। सो एलिजिबिलिटी में क्वालिफिकेशन एंड एज लिमिट होती है। नेक्स्ट हम देखते हैं exam pattern and syllabus. Exam pattern क्या रहता है? आप assistant loco pilot के लिए एग्जाम जो देते हैं, आरआरबी के थ्रू जो एग्जाम कंडक्ट किया जाता है उसका एग्जाम पैटर्न क्या रहता है? तो 4 स्टेप में एग्जाम जो आपका, आपको सिलेक्शन रहता है, प्रोसीजर रहता है, वो 4 स्टेप में रहती है। फर्स्ट यहाँ पर रिटन एग्जाम होगा, सेकंड साइको टेस्ट होगा, third medical test and document verification. Written exam CBT type होता है। साइको टेस्ट आपके कुछ इस तरह के क्वेश्चंस किए जाते हैं, आपका मेंटली आपको चेक किया जाता है, माइंड टेस्ट भी आप इसको बोल सकते हैं। मेडिकल टेस्ट आपको मेडिकली फिट्स, बेसिकली इसमें आपसे आई साइट आपकी चेक कर की जाती है, आई साइट आपकी अच्छी होनी चाहिए। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, लास्ट में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, इसके लिए आपको बुलाया जाता है। अब हम रिटन एग्जामिनेशन का जो आपका syllabus रहता है वो देखते हैं।
रिटन एग्जामिनेशन में आपसे जो क्वेश्चन किए जाते हैं वो फोर सब्जेक्ट जैसे कि general knowledge, general science, reasoning and mathematics, जो जनरली कंपटीशन एग्जाम में क्वेश्चन किए जाते हैं उसी तरह से पेपर रहता है। सीबीटी टाइप ये पेपर रहता है। तो आप जो जनरल कंपटीशन की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो उसी के बेस पर ये टेस्ट होगा आपका। इतना ज़्यादा टफ नहीं रहता है, आप इजीली इजीली क्या थोड़ा सा अगर आप मेहनत करते हैं देन आप इसको पास कर लेते हैं। सो, यहाँ पर जनरल नॉलेज आपको होनी चाहिए, जनरल साइंस के क्वेश्चंस आपसे किए जाते हैं, रीजनिंग क्वेश्चंस आपसे किए जाते हैं एंड मैथमेटिक्स आपसे किया जाता है। सो, ये तो थी syllabus की बात। अब एग्जाम अगर हम पेपर आपका देखें तो यहाँ पर आपको जो क्वेश्चन है वो 120 क्वेश्चंस होते हैं आपके एग्जाम में एंड उसको आपको 90 मिनट का टाइम दिया जाता है। 90 मिनट में आपको 120 क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। एक और बात मैं आपको बता दूं, माइनस मार्किंग यहाँ पर रहती है, तो आप जो भी आंसर दें उसका केयरफुली आंसर दें, आपको माइनस मार्किंग होगी, रॉन्ग आंसर होने पर आपका माइनस कर दिया जाता है। तो ये था एग्जाम पैटर्न एंड syllabus, किस तरह से आपका सिलेक्शन प्रोसीजर रहता है, syllabus क्या रहता है, आप किस तरह से क्वेश्चन का आपको टाइमिंग, पेपर टाइमिंग दी जाती है। ओके, अब हम नेक्स्ट देखते हैं सैलरी। अगर आप train driver बन जाते हैं या आप loco pilot बन जाते हैं, assistant loco pilot, then आपकी जो सैलरी है, स्टार्टिंग सैलरी अगर हम देखें तो 20 से पच्चीस हज़ार से स्टार्टिंग हो जाती है। ये assistant loco pilot के लिए है, लेकिन जैसा कि मैंने बताया assistant loco pilot के बाद आप सीनियर loco pilot आप बनते हैं, सीनियर, उसके बाद आप loco pilot बनते हैं। तो इस तरह से आपकी जो सैलरी है वो इंक्रीज़ होती है, लेकिन स्टार्टिंग आपकी 20 से पच्चीस हज़ार रहती है। आगे आपकी जो इंक्रीज़ होती है उसमें आपका पचास हज़ार से ऊपर भी आपके जा सकती है। सो friends, ये हो गई सैलरी की बात। loco pilot की भारतीय रेलवे में जो train driver है उसकी सैलरी कितनी होती है। सो, यहाँ पर जो भी syllabus, exam pattern and salary, एक बात और मैं आपको बताऊं, अगर आप train driver बनना चाहते हैं, loco pilot आप बनना चाहते हैं और इसके लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, तो मैं आपसे कहूँगी आरआरबी का जो रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड जो है आरआरबी, वही सारे एग्ज़ाम्स के लिए जो पोस्ट रहती हैं रेलवे में उसके लिए एग्ज़ाम कंडक्ट कराते हैं। तो उसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है आप उसको चेक करते रहेगा, इसके लिए जो वैकेंसीज निकलती हैं उसको आप चेक करते रहेगा अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं। और जैसे भी कोई वैकेंसीज आती है तो मैं भी अपने चैनल पर वैकेंसीज के बारे में जानकारी देती हूँ, तो मैं भी आपको दूंगी। ओके सो friends, ये तो थी loco pilot या assistant loco pilot हम कहें या Railway driver हम कहें या train driver बनने के लिए जो भी सारी जानकारी थी जो मैंने आपको इस video में एक्सप्लेन की है, आशा करती हूँ आपको ये हेल्पफुल रही होगी। loco pilot बनने की स्टार्टिंग से लेकर के एंड तक जो भी थी, साथ में यहाँ पर ट्रेनिंग दी जाती है जो मैंने आपसे मिस कर दिया, नहीं बता पाई हूँ। उस बीच में जो ट्रेनिंग दी जाती है आप ट्रेंड हो जाते हैं। स्टार्टिंग में आपको मालगाड़ी दी जाती है, जब आप मालगाड़ी पर अच्छे से आपका हाथ साफ हो जाता है, आप अच्छे से चलाने लगते हैं, तब आपको पब्लिक ट्रेन आपको दी जाती है। ओके, सो इस तरह से ये पूरा प्रोसेस रहता है अगर आप loco pilot बनना चाहते हैं तो। साथ ही friends, अगर आपको ये video हेल्पफुल रहा हो तो video को लाइक कर लीजिएगा, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलेगा। जैसा कि आपको मैंने बताया, गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज की नोटिफिकेशन लाती हूँ, साथ ही आपको यहाँ पर कोर्सेज़ की जानकारी देती हूँ, तो गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज़ का नोटिफिकेशन भी टाइम से मिल सके और साथ ही साथ कोर्सेज़ का भी नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। अगर आप 10th पास आउट हैं या 12th पास आउट हैं या ग्रेजुएशन आपने किया हुआ है और आप अपने करियर को लेकर के कंफ्यूज हैं, डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं या किसी कोर्स या जॉब के बारे में आपको नॉलेज नहीं है और आप वो बनना चाहते हैं, तो वो नोटिफिकेशन आपको टाइम से ज़रूर मिलना चाहिए जो आपको करियर आगे एक आपको ब्राइट करियर आपको दे सके। और अगर आपको मेरा video, मैं जो भी video अपलोड करती हूँ और अगर आपको थोड़ा बहुत भी अगर उससे आपको हेल्पफुल रहती है तो मुझे भी बहुत खुशी होगी। सो ज़रूर channel को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। Thank you.